हेलो, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इंडिया से बहरेन और बहरेन से सौधी अरेबिया आने का सारा प्रोसेस आपको पता है कि सौधी अरेबिया ने जो लास्स सर्कुलर रिलीस करा था उसमें उनोंने ये कहा था कि 31 मार्स 2021 से फ्लाइट्स नॉर्मल स्टार्ट होगा और इंडिया और सौधी अरेबिया के बीच में जो एर बेबल एग्रिमेंट्स होने वाला था उसका कोई अपडेट नहीं है पता नहीं कब होगा कब नहीं होगा जिस जिन जिनको भी सौधी अरेबिया आना है वो दुसरे दुसरे कंट्री से आर हैं मोस्ली दुबई से आरए कुछ लोंगों का वीजा दुबई का नहीं लगा है रिजेक्ट हो गया है बहुत सारे खारण है उसके बहुए कि बहुत ही क सरकुलर बहुत ही किलियर है कि जो भी लोग इंडिया ब्राजिल और अर्जिनटीना में पिछले 14 दिनों से हैं वो direct Saudi Arabia नहीं आ सकते आप जो भी लोग अभी इंडिया में हैं और आना चाहते हैं Saudi Arabia तो आप कोसिस करें कि वाया Dubai या दूसरे country से ही आए बहरेन से आने के लिए मैं उन्हीं को recommend करूँगा जिनका visa नहीं लग रहा है Dubai का जिनका visa reject हो गया है वो क्यों जब मैं आपको explain करूँगा तब आपको समझ में आएगा मैं कोसिस करूँगा कि आपको इस वीडियो में जल्दी से सारे information दे पाऊं तबी भी आपको अगर लगता है कुछ भी तो आप मुझे comment में लिखके बताईएगा इस वीडियो में मैं आपको बहरेन का visa का सारा प्रोसेस बताऊंगा बहरेन जानते समय कोविड कोरोना वाइरेस टेस्ट का क्या requirement से वो बताऊंगा वहाँ बहरेन में hotel accommodation के कितने खर्चे हैं वो बताऊंगा और ये fooding खाने का कितना खर्चा है वो बताऊंगा flight ticket इंडिया से बहरेन और बहरेन से साथी अरेबिया का कितने खर्चे आएंगे और कहां कहां से फ्लाइट से वो बताऊंगा और वीडियो के last में मैं सारे cost को calculate करके आपको बताऊंगा आप देख लिजेगा अच्छे से समझ लिजेगा करा है उन्होंने मुझे response करा है और एक link वेजा है आप देख सकते हैं स्क्रीन में तो उस link को click करके हम visa apply कर सकते हैं visa apply करने के बहुत सारे options हैं उसमें लेकिन एक जो visa category है वो हम लोगों के लिए suit करता है वो कौन सा category है वो है e visa one month के लिए आप स्क्रीन में देख सकते हैं बहुत सारा visa category अगर आप एक एक को click करके देखेंगे तब समझ में आएगा मैंने सब को पढ़ा है और उसमें से एक visa category को चूज करा है जो है one month e visa bracket में जो GCC लिखा हुआ है उस visa category में कौन लोग जा सकते हैं जिनके पास साओधी का इकामा है जो साओधी के resident है साओधी या कोई भी GCC country के और उनके इकामा में कम से कम तीन महिना का validity होने चाहिए और कम से कम 90 days का passport में कम से कम 90 days का validity होना चाहिए लेकिन ये बहरेन का requirement है 90 days आप बहरेन से साओधी भी आएंगे साओधी का requirement है 6 month होने चाहिए तो all together आपके passport में 6 महिने होने चाहिए और इकामा में 3 महिने होने चाहिए तब ही आप ये visa को apply कर सकते हैं ये visa को आप online internet से apply कर सकते हैं कोई agent के तुरू भी apply कर सकते हैं लेकिन आप खुद से भी apply कर सकते हैं ये visa जब आप apply करेंगे तो apply करने के बाद आपको approval आएगा जब approval आएगा तब आपको payment करना रहेगा इसका payment कितना है? 29 बहरेन दिरम बहरेन दिरम और इंडियन रुपी का conversion और साओधी रियाल का conversion में स्क्रीन में display कर दूँगा आप देख लीजेगा वो लगबग लगबग 5,650 रुपे के करीब आएगा ये एक बात है और इस visa में 30 दिन आप बहरेन में रुख सकते हैं और इस visa का जो validity रहेगा वो 90 days रहेगा और ये visa लेके आप सीधा फ्लाइट से ही जा सकते हैं रास्ते के तुरू नहीं जा सकते हैं और अगर आपका visa expire हो जाता है आप बहरेन में होते हैं और माल लीजे कि आपको extension करवाना पड़ता है तो visa extend भी हो सकता है लेकिन उसके लिए कुछ extra charges लगेंगे और वहां का बहरेनी sponsor होना परेगा visa extend करने के लिए और यह visa apply करने के लिए documents क्या चाहिएगा documents बस passport चाहिएगा अगर Indian हम लोग जो Indian अगर जाएगे तो हमारे दोनो first and last page के copy लगेंगे color copy जो upload करना रहेगा online visa apply करते समय और यह visa 3-5 दिन लगते हैं process होने में कुछ cases में ज़्यादा भी लग सकता है और कुछ cases में कम भी लग सकता है तो यह सारे जो details थे वो visa से related था अगर माल लिजे आपका visa लग जाता है और आप travel नहीं करते हैं या फिर आपका visa बाद में जाके कुछ problem हो जाता है तो यह non refundable है यह बात अच्छा है कि जब आपका application approved हो जाएगा तभी आपको यह 29 बेरें देरम जो है देना परेगा जो कि लगबग 5,650 रुपे का है और आपको अगर यह सारे details जो में नहीं बताए हैं वो मैंने एक Excel seat में बना लिया अगर आपको चाहिएगा तो आप email ID दे दीजेगा मैं सारे details आपको step by step based दूँगा अब दूसरा point COVID test requirement हम इंडिया से सुरू करते हैं जब हम इंडिया से बेरें जाते हैं तो कोई COVID test नहीं करवाना परता है जब हम दुबए जाते थे तो हमें करवाना परता था लेकिन बेरें जाते समय नहीं करवाना परता है जब हम बेरें पहुंच जाएंगे तो वहाँ पे airport में test करवाना परेगा उस test का fees लगेगा उसका fees कितना है? 40 बेरेंई दिरम वो लगबग लगबग आपका 7800 रुपे के करीब आएगा और जब आप airport में पहुंच जाएंगे तो आपको एक application डाउनलूड करना परेगा बी एवेर बेरेंई बोलके आप उस बेरेंई उस app के तुरू भी अपना ये 40 दिनार का जो payment कर सकते हैं या फिर counter में जाके cash payment भी कर सकते हैं ठीक है आप बेरेंई पहुंच गए वहाँ पे आपने कोरोना का test करवा दिया अब ये पहला test था और दूसरा test आपको कब करवाना परेगा जब आपका बेरेंई में 10 दिन हो जाएंगे 10 दिन से जो भी जादा रहता है उसको 10 दिन फिर से test करवाना पड़ता है फिर आपको 40 दिरम लगेंगे ठीक है ये दूसरा test हो गया तीसरा test आपको कब करवाना परेगा जब आप साओधी जा रहे होंगे साओधी जा रहे होंगे तो उसका नियم वही है कि आपको 72 hours के अंदर अपने departure के 72 hours के अंदर आपको test करवाना है तो वो हो गया आपका 42 दिनार ठीक है ये तीन test आपको करवाने परेंगे बहरें पहुचने के बाद तो ये हो गया दूसरा point जिसमें मैंने आपको बताया है कि क्या-क्या COVID test के requirements थे अब मैं आपको बताऊंगा कि जो tickets के बारे में इंडिया और बहरें के बीच में already air bubble agreements है ठीक है flights already आ और जा रहे हैं ये flights आपको डली टू बहरें का भी है प्राइस बेरें का भी अवर भी दूसरे सिटी से होंगे लेकिन मैं ये चारों को चेक कर रहा है आपके screen में वह सारे जो prices हैं जो lowest prices मैंने चेक कर रहे हैं वह आपके screen में है ये price vary कर सकता है मैंने जो ये price प्राइस चेक कर रहा है तो प्राइस आगे पीछे होता है तो प्राइस आगे पीछे हो सकता है जो दिल्ली से बैरेन लगबक कम से कम कम जो 1706 शूदी जितना बी तूड़ हादच 2 मेंने बताओ और अप चिन्हें से अगर बैरेन का देखेंगे तो है 15 66िए चा词 हो सकता है आपके date के यसाब से आपके airport के यसाब से ठीक है सबसे कम जो है वह है हाइडराबार का और अगर आपके जो nearest airport है उस हिसाब से आप चेक कर लिजेगा ठीक है अब जो तीसरा जो पॉइंट मैंने बताया फ्लैट के बारे में अब जो चोथा पॉइंट है वो है hotel से रिलेटेड देखिए बहुत सारे hotels है बहरें में जो high से high भी है लो से लो है लेकिन आप average में जाएंगे तो वह 10 BD से लेके बहरें दिराम से लेके पंदर बहरें दिराम में आपको अच्छा सा hotel मिल जाएगा ठीक है अब ये कुछ hotels में मैंने चेक कर रहे है उसका description में में link डाल दूँगा आप क्लिक करके चेक कर लिजेगा ताकि आपको अंदाजा मिल जाएगा मैंने कुछ hotels वाले को से अपडेट कर दूँगा या तो community page में बना दूँगा या देखूंगा अगर कुछ interesting सा package है कम से कम है या मुझे सारे detail मिलते तो मैं आपको वीडियो बना के बताऊंगा तो यह हो गया चौता पांचपा पॉइंट क्या है वहां का food खाने का खाने का ओल्मोस्ट दो बीडी में दो बेरेन दिरम में आपको दो टाइम का मील अराम से मिल जाएगा अगर आप साओधी रियाल में convert करेंगे तो एक बेरेन दिरम होता है लगबख लगबख 9.94 दस रियाल के कराब करीब हो ऊश्टल से थे हँगा सब्सक्राइब तो फोटल में भी बहुत सारे इपेंगे दे दो लेकर आपको देखेंगे मेनी और दो Stop से सेलेक्ट करें कुछ होटल की जो मैं डिस्कृप्च्रिप्चिन में दें दूँगा आप देख सकते हैं अब यह चार यह पास पॉइंट जो मैंने बता है इसके जो कोस्ट है मैं आपको एक साथ एक टेबल में बना के दिखा दूँगा ओके आप देखें अपने स्क्रीन मे ना हैं आपको सबसे पहले वीजा का कोस्त है जो की बैरेन मैं उसको कोस्त को बाटा है बैर in दिराम में बहुंस बिखकरस्ट गया है साओधी अरभिया में बीधिया है साओधी रियायाल में प्लिग नर के लिग लू थब वो 29 BD है जो कि साओधी रियाल में लगबग लगग 288 रियाल होगा और इंडियन करेंसी में 5632 रियाल होगा 5632 रुपे अब फ्लाइट का टिकेट जो मैंने आपको दिखाया है वो है लगबग 1770 जो डली से बहरेन का है ओके वो भी आप देख लीजेगा मैंने जो सीट देख लीजेगा एस्टीमेट है आपको असानी होगा आपने बजट को चेक करने के लिए अब कोविट टेस्स तीन बार करवाना परेगा पहले बार 40 BD दूसरे बार 40 BD तीसरे बार 40 BD ओके अब होटेल्स होटेल्स आपको लगबग लगबग माल लीजे 30,000 रुपे के करीब देखे तो 5,800 या 6,000 रुपे के करीब आएगा और फिर बहरें से साओधी अरेबिया का फ्लाइड जो है वो लगबग 7,54 या 800 रियाल के करीब आएगा तो यह सब को अगर आप मिला देंगे तो आपको लगबग लगबग आएगा 5,000 लगबग 5,800 रियाल के करीब और इतना खर्च आ सकता है अब कोश्ट जो है यहां पर सेम है चाहिए आप एक आदमी चाहिए या दो आदमी जाहिए दस आदमी जाहिए अगर कोश्ट कम कहां होगा होटल एकोमडेशन में बस क्यूंकि आप उतने ही पैसे में दो लोग भी रह पाएंगे लेकिन बाकी जो च अगर मैं अगर डीटेल में एक्स्प्लेइन करने लगो तो यह दो तीन गंटे लग जाएंगे तभी भी मैंने आपको जो डिस्प्ले करा है वही में डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा अगर आपको यह सारे डीटेल अगर चाहिए गा तो मुझे इमेल आईडी बेस लीजेगा मैं एक और इमेल कर दूँगा ताकि आप पढ़िए समझे इसके बाद फैसला लीजिए और यह सारे जितने भी प्रोसेसे इसको करने के लिए आप कोई भी एजन से भी कॉंटेक्ट कर सकते हैं मुझे को एजन के वारे में तो पता नहीं है जो यह सारे हाना है मुझे पाकिस्तान होते हुए आना है तो मुझे नेपाल होते होँए आना है तो मैं कोंडिश करूं का कि कोई ऐकंट्री को लोग उसके बारे में निसर्ट करो और आपको बताऊं अभी तक मैंने जो भी आपको डिटेल बता को यह मैंने जो बैर N until B attract है उसको रिफ आपको आपके सामने रख रहे हैं अगर आपको इसमें कोई भी डाउट ही तो आप कमेंड में लिखे और आपको अगर मेरा कॉंटेंट पसंद आता है तो प्लीज आप सब्सक्राइब कीजिए अपने फ्रेंड जो भी परेशान है जो बाया दुबै नहीं आ सकते कुछ कारण के वेशें का वीजा नहीं लग रहा है उनको सेर कीजिए जल्दी में एक नया वीडियो के साथ आने का कोशिश करूंगा कल परसू कोशिश करूंगा कि इस बार भाया बंगलादेश कैसे आया जाए उसके बारे में डीटेल लोगा तब तक अपना ख्याल रखिए टैंक मां ऊपना ख्या समय में लोगा